जब किसी कंड़क्टर से करेंट फ्लो करता है तो उसके कई सारे इफेक्ट्स होते हैं जैसा कि हम लों कुछ इफेक्ट्स के बारे में जानते हैं एक होता है हीटिंग इफेक्ट और करेंट जिसमें की हीट प्रोडूस होता है करेंट फ्लो होता है तो हीट प्रोडूस होता है एक दूसरा इफेक्ट होता है जिसको हम लोग करते हैं केमिकल इफेक्ट केमिकल इफेक्ट में क्या होता है कोई कंपाउंड जो होता है वो में ब्रेक हो जाता है और जाकर के डिपोजिट होने लगता है ठीक है यह दुसरा एफेक्ट हो गया एक तीसरा होता है जिसको हमलों कहते हैं magnetic effect of current मलताब current flow करता है तो आस पास में एक magnetic field create करता है magnetic field जैसा कि आप जानते हैं कि कोई magnet होता है कोई चुंगक होता है तो उसके आसपास magnetic field होता है तो वैसा ही behavior कुछ ये current carry conductor जो है वो शो करता है मतलब कोई conductor है अगर उसमें current flow कर रहा हो तो वो कुछ magnet जैसा behavior शो करता है उसके आसपास अगर कोई compass needle रखें तो उसमें deflection देखा ज सकता है इसका मतलब यह है कि current carrying conductor जो है magnetic field प्रोडूस करता है इसके लिए ncrt में एक activity दिया हुआ है जिसके लिए मैंने आप डाइगराम में बनाया हुआ है तो उस activity से हम लोग यह समझ सकते हैं कि कोई current carry conductor जो है वो किस तरह से magnetic field create करता है या create करता है या नहीं करता है उस activity स यह प्रूफ हो जाता है जिसके देखेंगे यहां पर एक circuit दिखाया गया है इस circuit में रेजिस्टेंस है अमेटर है बैटरी है स्वीच है यह एक बड़ा सा मोटा सा conductor दिखाया गया है है यह यह लो कलर का यह conductor ठीक है और यहां पर एक horizontal plane बनाया ब्लू कलर से मैंने एक horizontal plane बना पास नीडिल रखा गया है जब यहां से switch on करके current flow करा जाता है तो देखा यह जाता है कि जो magnetic needle है उसमें deflection आता है और जब deflection आता है तो इससे यह proof होता है कि जो conductor है इससे जब current flow करता है तो यहां पर magnetic field create हो जाता है क्योंकि magnetic needle तो केवल magnetic field की वज़े से ही deflect हो सकता है तो यहां से यह proof होता है कि अगर किसी conductor से current flow कर रहा हो तो magnetic field create करता है magnetic effect produce करता है ठीक लेकिन हम लोग यह भी जानते हैं कि अगर conductor में current flow कर रहा है इसका मतलब है कि उसमें जो है charges move कर रहे हैं उसके अंदर move करते हैं free electrons उस conductor के अंदर move कर रहे होंगे जिसकी वज़े से current flow करता है तो क्या हम इसे एक और conclusion निकाल सकते हैं कि moving charges जो है हैं वो भी magnetic field produce करते हैं ठीक है क्योंकि जब यह conductor है conductor से current flow नहीं कर रहा है कोई charge move नहीं कर रहा है तब इस needle में कोई deflection नहीं आता लेकिन current flow करने लगता है यानि charge move करने लगते हैं तब यहां पर जा करके deflection करने लगता है तो इससे हम लोग यह समझ सकते हैं कि अगर चार्ज मोशन में होता है तब ही magnetic field create करता है ठीक अब अब यह कहेंगे कि अगर चार्ज जो है मोशन में है तो magnetic field create करता है लेकिन जो magnets होते हैं magnet तो एक जगह रखे हुए हैं उन्हें कोई current भी नहीं फ्लो करता है फिर वो magnetic behavior कैसे सो करते हैं फिर वो magnetic field कैसे वो डूस करते हैं तो एक्चुली में जो magnets हैं उनके magnetic field create करने का जो राज है वो भी यहीं पर चुपा हुआ है एक्चुली हम सब जानते हैं कि हर material के अंदर atoms होते हैं atoms के अंदर Click hand wallet में गून तो motion में हैं और अब हम्ने यहाँ पर क्या सिखा कि अगर electron मोशन में हो क्रिएट करता है तो एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉंस रिवोल्व करने और बीट में वो खुद छोटे-छोटे मागनेट जैसे विह करते हैं वो खुद भी मागनेटिक फिल्ड क्रिएट करते हैं अब इसमें डाउट यह आएगा को कि एटम तो सारे मैटरियल में होते हैं हboo सारे मैटरियल में होते हैं हर एटम के अंदर एटर्ण भोनते तो सारे मैटरियल मैगनेटिक बियवियर क्यों नहीं शोब करते हैं क्या कि कुछ ऐसे मैटरियल ጥ कॉते हैं जिनमें की मैंने का कि अिबस्जों घुमता तो वह एक काम करता तो एक मैंगेटिद में।ट में और लेल एक दूसरे के पैरलेल हो जाते हैं और जब वो एक दूसरे के पैरलेल हो जाते हैं तो एक लार्ज मेगनेटिक फिल्ड क्रिएट करते हैं कि उनको उनका मेगनेटिक फिल्ड एक दूसरे को बढ़ा रहा होता है वो एड होते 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 एक लार्ज मेगनेटिक फिल्ड वहाँ करने लगते हैं लेकिन कुछ ऐसे मेतरियल होते हैं जिन में वह इलाइन्मेंट हो नहीं पाता है आर्बिटरी डारेक्शन में रहता है वह ना तो यह का मगनेटिक फिल ऊपर है किसी का नीचे है तो सब कही ना करें दूसरे को जो राज है जो सेक्रेट है वो यह है कि उसके अंदर इलेक्ट्रॉंस घूम रहे हैं ना चार्जे घूम रहे हैं उनकी वज़े से तो यह तो मैंने आपको जो भी चीज़ें समझाया मैं उसको यहां पर नोड़ के फॉर में लिख रहा है आप तो यहां पर क्या खाल गया यह जो एक्टिवीटी हम ने किया उस एक्टिवीटी का कंक्लूजन है पर बताया गया कि कंपास नीडिल is deflected when current is passed through the conductor near compass needle, compass needle के pass में अगर current flow करने लगता है किसी conductor से तो वो compass needle जो है deflect होता है, इससे क्या result निकलता है, इससे conclusion निकलता है, it means current carrying conductor produces usage magnetic field, ठीक, इसके आगया आते हैं, कर सकते हैं कि current carrying conductor has large number of free electrons moving inside conductor, conductor के अंदर अगर current flow कर रहा है, तो free electrons जो है वो इसके अंदर move कर रहे हैं और उनके move करने के वज़ा से magnetically create हो रहा है, तो क्या यहां सका सकते हैं, so we can conclude that moving charges produce magnetic field, यह conclusion हो गया, इसके आगे बताया, the main source of magnetization and magnetic behavior of a magnet is motion of free electrons और motion of just electrons inside atom of magnetic material from which magnets are made, जिस material से भी magnet बना जाते हैं, उस material के अंदर electron का circle में घूमना, किसी atom के अंदर electrons का घूमना ही, जो main source है magnetization का, यह magnetic behavior का, यह यहां पर हमने यह सिखा है, अभी तक हमने यह सिखा, कि किसी conductor से अगर current flow कर रहा हो, तो वो magnetic effect प्रोडूस करता है, magnetic field प्रोडूस करता है, अब हम लोग यह सिखेंगे, कि actually मैं magnetic field होता क्या है, और magnetic field को समझने के लिए, और कई सारी चीज़ें हमें जाननी होती है, जैसे compass needle होता है, magnetic lines होती है, इनके बारे हम यहां पर सिखेंगे, है ना, तो यहां पर हमनों दो तीन चीज़ें सिखने वाले हैं, एक तो magnetic field क्या होता है, magnetic field lines क्या होती है, compass needle क्या होता है, तो जैसा कि आप जानते होंगे, compass needle भी एक चोटा सा magnet जैसा होता है, अगर इसको free छोड़ दिया जाए, कि अपने आपको किसी भी direction में rotate कर सकता है, तो यह हमेशा ही magnetic field के parallel अपने आपको align करता है, अगर इसको horizontal surface पर कहीं छोड़ दिया जाए, इसका हवा में छोड़ दिया जाए, तो हमें पता है कि भले कोई magnetic field हो या नहीं हो, अर्थ का अपना magnetic field हर जगा रहता है, अर्थ जो है एक बड़े से magnet जैसा behave करता है, इसका अपना magnetic field है, तो अगर ऐसे हवा में इस needle को छोड़ देंगे, तो ये rotate करके घूम फिर करके north-south direction में अपने आपको align कर लेता है, जैसा कि यहाँ देखेंगे, diagram में मैंने दिखाया है, कि ये अगर north है, ये south है, तो ये magnet विल्कुल इसके parallel align हो गया है, तो compass needle का जो side, north side में आता है, उसको north hole कहा जाता है, और जो वाला end, south side में आता है, उसको हम लोग south hole कहते हैं, अब कोई magnet है, तो magnet के आसपास एक region होता है, एक space होता है, जहाँ पर इस magnetic force को experience किया जा सकता है, magnet के आसपास जब आप needle को ले जाएंगे, तो ये क्या करेगा, ये magnetic force experience करेगा, और आपने आपको magnetic field के parallel align कर लेगा, ठीक, तो कोई magnet है, magnet के आसपास एक ऐसा region होता है, जहाँ पर ये needle है, वो magnetic field को experience कर सकता है, हैना, बहुत दूर चले जाएंगे, तो ये experience नहीं कर सकता उस magnetic force को, इसलिए दूर जाने पर magnetic field जो है, वो खतम हो गया, ठीक, तो magnet के आसपास जो इस region में ये needle जो है magnetic force को experience कर सकता है, उस region को magnetic field कहा जाता है, हैना, और magnetic field का आपना strength होता है, आपनी intensity होती है, जिस point पर intensity ज़्यादा होगी, strength ज़्यादा होगा field का, वहाँ पर force भी ज़्यादा लगेगा, हैना, तो किसी point पर, जैसे कोई bar magnet है, bar magnet के आसपास जो space होता, जो region होता है, उसके आसपास किसी point पर, अगर magnetic field का direction पता करना हो, तो हम लोग क्या करेंगे, तो उसके लिए एक चोटी सी activity करते हैं, हैना, जैसे देखेंगे यहाँ पर, मैंने एक magnet बनाया है, यह बार magnet है, और इसके आसपास, जो है, जैसे इसको horizontal table पर रख दिया, paper बिछा करके, एक paper बिछाया, उसको उपर magnet रख दिया, और जो iron feelings होते हैं, चोटे-चोटे iron के टुकडे हैं, उनको हम लोग ने यहाँ पर छिड़क दिया, इसे स्प्रिंकल कर दिया, ठीक है, और जिस board पर, जिस table पर आपने इसको रखा होगा, उसको एक बार, एक बार ठोकेंगे, तो क्या होगा, हो हीलेंगे, डुलेंगे सारे हिलने डुलने के बाद अपने आपको magnetic field के parallel align कर लेते हैं, है ना, तो किस तरह से align करते हैं, एक pattern बन जाता है, वो देखेंगे, pattern यहाँ पर धीख रहा है, है ना, जैसे छोटे-छोटे irons हैं, iron के टुकडे हैं, तो कैसे align करते हैं, देखेंगे, यहाँ पर ऐसे, यह सब एक इसा कहा जा सकता है, कि यह जो pattern बन रहा है, actually magnetic field का direction बताता है, जैसे देखेंगे, यहाँ पर एक यह जो है, यह iron feelings है, अगर इनको सब को जोड़ेंगे तेक line बनेगा, यहाँ इनको जोड़ेंगे तेक line बनेगा, ठीक है, ऐसे देखेंगे, यह line बन रहा है, है ना, यह सारे lines बन रहा है, तो यह जो lines बन रहा है, इन ही को हम लोग magnetic field कहते है, magnetic field lines कहते हैं, इनको, ठीक है, यहाँ भी आप देखेंगे, ऐसे जा रहा है, कुछ इस तरह से, यह lines देख रहे हैं हमें, इधर भी, तो यह एक तरह से pattern बन रहा है, तो यह जो lines है, अच्छली में इन ही को हम लोग magnetic field lines कहते हैं, किसी भी line पर, जैसे magnetic line है, इस point पर magnetic field का direction पता करना हो, तो इस पर tangent draw करेंगे, tangent का मतलब एक ऐसा line जो just touch कर रहा है, उस पर, tangent draw करेंगे, तो magnetic field का direction पता चल जाएगा, magnetic field हमेशा इस tangent के parallel होगा, ठीक है, तो ऐसा कहा जाता है, कि इसमें, मतलब ऐसा experiment से check कर सकते हैं, कि north pole से lines of forces जो है, यह lines है, यह lines यहां से निकलती हैं, ऐसे, और यह south में जा करके, इंटर हो जाती है, ठीक है, तो इस तरह से, मतलब यहाँ पर magnetic field का direction मुझे पता करना हो, तो मैं यह करूँगा, यहाँ एक tangent draw करूँगा, तो tang, इधर ही magnetic field का direction होगा, इधर arrow है, यहाँ भी, अगर यह line है, तो यहाँ देकना हो, तो tangent draw करेंगा है, ऐसे, तो यह magnetic field का direction होगया, यहाँ पर magnetic field का direction होगया, ऐसे, यहां पर Magnetic Wheel के Direction नहीं ते 10 जिट के लोंग ऐसे यहां पर ऐसे यह डारेक्शन अक्षिन में थोड़ा था मैंने उल्टा बनाया है यह ऐसे होना चाहिए मतलग कि North Pole से Lines of Force जो है Lines of Force Magnetic Lines of Force यह बाहर निकलती है और South में इंडर करती है अगर हमारे पास ऐसा option हो कि RN feelings को अंदर भी रख सके तो यहां भी हमें दिखता है Lines of Force जहां पी आती है Magnetic Lines of Force इस Magnet के अंदर भी होती है क्योंकि अंदर भी Magnetic Field होता है तो Magnet के अंदर Lines of Force से South से North की तरफ जाती है जबकि बाहर में North से निकल करके South में इंटर करती है तो यह हमेशा ही एक Closed Loop बनाती है Magnetic Lines of Forces तो Magnetic Lines of Forces के बारे में थोड़ा सा यहां पर मैंने डीटेल में लिखा हो अगर आपको Notes बनाना हो तो यह सारी जे एक बार आपको पढ़ना पढ़ेगा और Note करना पढ़ेगा ठीक है तो मैं एक बार पढ़के दिखाता हूं यहां पर जैसे आप देखेंगा इधर तो यहां पर Compass Needle बनाया है इसके बारे मैंने जो भी समझाया था यहां लिखा है कि End of Compass Needle pointing towards North is called North Pole, End pointing towards South is called South Pole The region surrounding a magnet in which magnetic force can be experienced is called Magnetic Field Magnet के आसपास जो region है जहां पर Magnetic Force experience किया जा सकता है उसको Magnetic Field करते हैं higher the intensity of Magnetic Field higher will be Magnetic Force जिस पॉइंट पर Magnetic Field की intensity ज्यादा होगी वहां पर Magnetic Force ज्यादा लएगा Intensity का मतलब हुआ कि उसके हम लोग एक तरह से magnitude की बात कर रहे हैं है जहां पर Intensity ज्यादा होगी वहां पर Force भी ज्यादा लएगा जैसे यहां पर देखेंगे कि Magnetic के पास में यहां पर जो है Iron Filling का जो density है बहुत ही ज्यादा है तो चुकि यहां पर जो है फिल्ड का स्ट्रेंथ भी यहां पर ज्यादा होगा इसलिए डेंसीटी ज्यादा महाँ पर ज्यादर आइन चिपक गए है पास में आपर ठीक है तो यहां पर Magnetic फिल्ड की intensity ज्यादा है तो यहां पर Magnus पर फोर्स या आरन फिलिंग जो है उन्तों फोर्स भी ज्यादा लगता होगा तो यह कहा गया higher the intensity of Magnetic फिल्ड higher will be Magnetic फोर्स थीक है मतलब यहां तो बता है कि Magnetic फिल्ड क्या है स्पेस है एक रीजन है लेकिन एक्षुल्य में Magnetic फिल्ड एक वेक्टर क्वांटिटी वी होता है जिसका अपना डारेक्शन होता है अपना मैगनेजूर होता है तो मैगनेजूर की बात करें तो उस ही को हम लोग कहते हैं इंटेंसिटी और डारेक्शन कि कि इस डारेक्शन में जो है Magnetic फिल्ड एक्ट कर रहा है तो उसको देखेंगे यहां पर तो मैगनेटिक फिल्ड का डारेक्शन देखने के लिए तो हमें टाइंजन ड्रो करना पड़ेगा और स्ट्रेंथ के लिए क्या देखते हैं यह लाइन्स और फोर्स की डेंसिटी देख जादा होगा ठीक है तो यहां कहा गया कि मागनेटिक फिल्ड लाइन्स और इमेजिनरी लाइन्स ऐसा कोई लाइन यहां पर है नहीं अच्छली में वह तो आयरन फिल्ड को हमने यहां पर स्प्रिंकल कर दिया तो उसे एक लाइन का पेटर्म दिख गया हमें अध्रवाज स स्पेस में ऐसा को यहां हमें दीखता नहीं है इसलिए हम ने कहा कि इमजिनरी लाइन होती है किसलिए हमें समझने के लिए कि मैगनेटिक फिल्ड जींद किस डिर्क्शन में हिसीचन में है वहां पर स्ट्रेंथ lines a tangent on which gives the direction of magnetic field intensity तो magnetic field जो है उसका direction बताता है और साथ में density के हिसाब से उसका intensity भी पता चाल जाता है फिर तो अज़र the magnetic field lines sprinkle some iron feelings around magnet तो magnet के आज पास हम लोग iron filling को sprinkle कर देंगे तो क्या होता है iron feelings arrange themselves parallel to the field lines तो जहां पर field होगा magnetic field होगा या magnetic field lines होगी उनके parallel आपको arrange कर लेते हैं जब arrange कर लेते हैं तो हमें एक pattern दीखने लगता है तो वह यहां पर बताया है iron feeling iron feelings pattern around magnet तो यह pattern बताया गया है कि किस तरह से जो है iron feeling अपने आपको magnetic field के parallel या magnetic lines के parallel अपने आपको align करता है उसके parallel जो है जा करके कड़ा हो जाता है तो यह दो तीन चीजे हमने सीखा यहां पर कमपास मिंडिल के बारे में magnetic field के बारे में और magnetic field lines के बारे में अभी तक जो भी हमने पढ़ा है उससे थोड़ा वहता आपको idea हो गया होगा कि magnetic field of lines जो है वो क्या होती है ठीक थोड़ी सी और properties जो है magnetic field lines के आप यहां पर समझेंगे उससे पहले हम लोग यह जाना चाहेंगे कि magnetic lines of force को draw करने का क्या और कोई तरीका है क्या तो एक और तरीका है जो कि यहां पर बताया गया है यह तरीका है drawing a magnetic field line with the help of a compass needle देखें यहां पर एक बार magnet रखा गया है और एक compass needle है जिसको कि यहां पर सब्सक्राइब यह magnet रख दिया हमने horizontal table पर और यह magnet भी horizontal table पर रखतेंगे ठीक है तो ऐसा रखने से इसको थोड़ा का इसको ऐसे rotate करके हम छोड़ देंगे तो अपने यहां रोटेट करके जो हैसे कुछ direction में align हो जाएगा तो देखेंगे जैसे यह compass needle है इसका south pole यहां पर है और north pole यहां पर है ठीक अब इसी कम पास अ अगला पोज़ीशन में जो साउथ होल पहले जहां था वहां पर रखना है तो इसका सौर्थ region के पास फीक्य रहे फिर इसी को आगे खिसकाएंगे इस निडिल का जो साउथ पोल है वो यहां पर रखेंगे और नौर्थ पोल जो है उसको घूमने के लिए छोड़ देंगे फ्री तो यह गूम कर वाप्स ऐसे लाइन होगा फिसका नौर्थ को इधर आ रहे है तो यह बार बार ऐसे इसका जो आउप को अगले ओले dos तो इस तरह से sot North जो है कि इस तरह से यह जोने दिल है वह एलाइन होता जाएगा में इस तरह से तो देखेंगे कि अगर नीडिल इस तरह से कुछ एलाइन हो रहा है हर डिफ्रेंट पोजिशन पर तो यहाँ पर हम लोग जब भी यहां रखेंगे तो यहां पर एक अधर निडिल रखनी सकते हैं लेकिन अंदर भी ऐसा ही होता है कि जो कोई भी मैगनेट हो मैगनेट में दो पूल होते हैं नौर्थ पूल और साउथ वोल खास बात यह है कि किसी भी मैगनेट में मोनोपोल एगिस्ट नहीं करता है मोनोपोल मतलब एक ही पोल हो या तो नौर्थ हो या साउथ हो ऐसा कोई मैगनेट होता नहीं है क्योंकि इसमें हजारों जो है एटम्स है मैंने बताया था कि एटम्स के अंदर इलेक्ट्रॉंस घूमते रहते हैं उनकी वज़से यह मैगनेट बनता है तो आप यहां से दो पा होता है जैसे कि मैं करता हूँ कि मैंसी में आजाएगा और इसमें नौर्थ को मैगनेट बन जाएंग बहलेएख stress कम हो जाएगा है लेकिन नौर्थ और साओठ वो पॉन और ऐसे तो जितने में अब स bekommen इसमें डूर्स हर जाता है इसमें अगर में ऐसे डिवाइड कट चलूं बहुत सारे पार्ट मैं बनाता हूं जैसे जैसे यहां पर साउथ है यहां पर नौट यहां पर नौट यहां पर नौट यहां साउथ यहां नौट इस तरह से कहा जा सकता है कि नौर्थ कोल जो है वह यहां से इस डारेक्शन में मूव कर रहा है तो मैगनेटिक फिल्ड का जो डारेक्शन है मैगनेट के अंदर वो नौ और्थ कोल के motion के direction में होता है यहां क्या बताया गया देख सकते हैं कि कहा गया कि magnetic field has both direction and magnitude होता है उसी को हम लोग magnetic field का strength या intensity कहते हैं कि magnitude is called strength or intensity of magnetic field अब direction कैसे पता करें उसके लिए तरीका बताया direction is taken inside magnet magnet के अंदर कैसे direction decide करते हैं in the direction of north pole moves north pole this direction में move कर र्राहे magnet के अंदर उसी direction में magnetic field काwn Sü弟 लिया जाता है तो यहाँ देखके के north pole जो है वह यहां पर है और यहां पर आया फिर यहां पर आया यहा पर आया इस तरह से north pole इस तरफ ऐसे अगर यहां पर ऐसे नहीं तो इस तरह से हम लोग यह भी कर सकते हैं कि magnetic lines of forces closed loop बनाती है है यहां से बाहर से तो आया था अंदर भी यह चल रहा है इसका मतलब magnetic lines of forces जो है वो closed loop बनाती है ऐसा जो टूकले टूकले बनाया है आप छोटे-छोटा इसको आप छोटे-छोटे compass needle मान सकते हैं इनमें भी south north आता था इसमें भी south north आता हैं, haino? ईसशना सकते हैं कि magnetic field जो है उतर की तरह जा रहा है तो magnet के अंदर magnet के अंदर देखेंगे तो magnetic field south से north की तरह जा रहा है जबकि magnet के बाहर north से करके south में इंटर कर영 it कर रहा है तो यहां से हम लोग एक conclusion निकालते हैं क्या कर निकालते हैं so field lines emerge from north emerge from north pole and enter into south pole outside the magnet magnet की बाहर की बात करें तो north pole से lines of force निकलती है और south pole में इंटर करती है जब कि magnet के अंदर क्या होता है उसको यहां बताया गया inside the magnet field lines move from south pole to north pole इस diagram में देख सकते हैं कि magnet के अंदर south pole से north pole की तरफ जा रही है और इससे conclusion निकलता है कि lines of forces जो है close नो बनाती है magnetic field lines जो है वो close curve बनाती है तो अगला statement जो यहां लिखा गया है वो यह है thus magnetic field lines are closed curves वो बीच में तूटती नहीं है मतलब को दोनों end जो होता है उनका वापस एक जगा पर जुड़ जाता है तो close कर बनाती है ठीक है तो magnetic field का यह एक property हो गया कि यह close कर बनाती है यह important point है और यह याद रखना है ठीक है यह actually में जो भी मैंने यहां पर लिखा है यह सारे ही important lines है कभी भी अगर magnetic field lines के बारे में पूछा जाए तो यह सारे points आपको लिखना चाहिए है ना कि north pole से immerge होती है और south pole में इंटर करती है magnet के बार जबकि magnet के अंदर south से north के तरफ move करती है यह close कर बनाती है और इनसे हम लोग idea लगा सकते हैं कि magnetic field का direction की ज़र है उसका magnitude ज्यादा है या कम है relative magnitude पता कर सकते है exactly value यहां पर पता नहीं कर सकते है ठीक तो यहां क्या बताया गया higher the density of field lines higher will be the strength or intensity of magnetic field मतलब density ज्यादा होने का मतलब क्या हुआ है आप देखेंगे पीछ तो है थोड़ा देर पहले हमने lines of forces draw किया था जैसे यह lines दिख रहा है तो एक line मैं draw करके दिखाता हूं यहां पर ऐसे यह ऐसे आया यहां पर field lines ऐसे चल रही है कुछ है तो ऐसे 1000 lines हम draw कर सकते हैं इधर से भी draw कर सकते हैं कुछ इस तरह से आप कि ऐसे भी draw कर सकते हैं ऐसे सब में North pole से lines of forces निकलेंगी और South pole में इंटर करेंगे यहां से इंटर करेंगे यहां से बाहर निकलेंगे तो देखेंगे जैसे कि मैंने थोड़े पहले भी बताया था कि जहां पर डेंसीटी ज्यादा है जहां पर ज्यादा क्लोज कर्व से हैं पास-पास में कर्व से हैं वहां पर जो है मागनेटिक फिल का स्ट्र या intensity ज्यादा होता है जैसे यहां पर देखेंगे density बहुत ज्यादा है जैसे दूर चले जाएंगा तो यहां पर एक परपर्टी यह भी हो गया कि density जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा मगनेटिफिल का strength होगा आचा तो यह परपर्टी हो यह यह याद करने लाएक है मतलब कि कभी भी question पूछा जाए properties of magnetic field lines के बारे में तो यह सारा चीज mention करना है तो आप आते हैं अगले point पर इसमें कहा गया है two field lines never intersect each other because it means at a point of intersection there will be two directions of magnetic field which is not possible यह जो sentence है वो यह कह रहा है कि दो lines जैसे यहाँ पर देखेंगे कहीं भी दो lines intersect नहीं करेंगे अगर दो lines ऐसे intersect कर देती है एक में ऐसे lines जा रहा होगा एक में ऐसे lines जा रहा होगा तो मैंने क्या बताया आपको कि field lines पर tangent draw करने से field का direction पता चलता है तो इस point पर point of intersection पर दो दो tangent आएगा और एक tangent इधर आएगा और एक टैंजेंट इधर आएगा टैंजेंट मतलब line touch कर रहा हो तो दो दो टैंजेंट आएगा तो दोनों टैंजेंट के लोग एक magnetic field आजाएगा जबकि हमें पता है किसी एक point पर magnetic field एक ही direction में हो सकता है अगर मैं कहता हूं कि अगर यहां पर compass needle रफोंगा अगर दो direction magnetic field होगा तो compass needle दोनों तरफ होना चाहिए इधर भी इधर भी हो नहीं सकता निडिल तो एक ही है तो एक ही direction में किसी direction में रहेगा तो इसका मतलब यह हुगा कि जो है यहां पर दो लाइंस इंट्रसेक्ट नहीं करेंगे जैसे यहां पर एक line है तो यहां पर direction दिखाना हमारे असान है यहां भी direction दिखाना असान है लेकिन जब दोनों तो वो दो direction पॉइंट करना चाहिए है ना वो दो different direction पॉइंट होना चाहिए जो की गलत है जो की possible नहीं है इसलिए जो है दो लाइंस का भी इंट्रसेक्ट नहीं कर सकती है ठीक है क्योंकि एक point पर एक ही magnetic field का direction हो सकता है तो अभी तक हमने जो भी theory पढ़ा है उससे related दो example solve करेंगे जो की NCRT में unsold example के form में दिए गया है जैसे कि पहला example है बहुत ही simple सा example है और इससे related जो theory हमें पढ़ा हुआ है इसमें क्या पुशा गया है कहा गया है why does a compass needle get deflected when brought near a bar magnet कोई बार magnet है उसके पास में एक compass needle अगर ले जाते हैं तो वो deflect क्यों होता है यह हमसे पूछा गया है तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो compass needle है वो एक छोटा सा magnet है जब दो magnet को पास में ले जाते हैं तो उनके बीच में magnetic force लगता है जाया attractive हो repulsive हो force लगता है साथ में torque जो है physical quantity होता है तो रोटेट करने के लिए यह तॉर्क लगना जुरूरी होता है और translation के लिए यह rotation के लिए बीडोनों के लिए force लगना जुरूरी होता है तो यहां पर force और टॉर्क दोनों लगता होगा जिसकी वज़द से यह घूमता है तो यहां पर हम लोग यह कर सकते हैं since compass needle is itself a small magnet, so bar magnet exerts magnetic force on the compass needle when it is placed near bar magnet, that's why it gets deflected, बहुत simple सा question था, इसके बाद जो अगला example है, इसका जो solution है, वो पहले से हमने थेयरियम बताया हुआ है, इसमें क्या पुछा गया है, draw magnetic field lines around a bar magnet, यह बार मगनेट है, तो इसके आज पास field lines जो है, कैसी होती है, कैसा behavior होता है, वो यहाँ पर हमें दिखाना है, तो यहाँ पर देखेंगे कि lines of forces North Pole से निकल रही है, और जाकर South Pole में इंटर कर रही है, इनको हमें ऐसे करना चाहिए, इनको मिला देना चाहिए, क्योंकि यह lines of forces जो है, मैगनेट के अंदर भी travel करती है, यह हमेशा close loop बनाती है, इस तरह से, तो देखेंगे, तो देखेंगे, नौर्थ force lines force जैसे निकलती है, यहाँ पर इंटर करती है, और यह घूम करके आती है, हमेशा, अब यह जो है और जादा दूर से घूम करकर आएगा मैगनेटिकक फिलक कर स्ट्रेंद एन तो यह जो सीधा जा रहा रहा है, काफ़ी दूर से घूम कर आती है, पर इंटर कर रहा है तो इस तरह से, कुछ और उसको देखते हैं जैसे यह देखेंगे इसमें पूशा गया है लिस्ट दपरपर्टी जो फिल्ड लाइन्स की जो भी प्रपर्टी जोती है वच्छे तो हमने थी यह पढ़ लिया है लेकिन एक बार यहां पर जो है जितनी परपर्टी जग बार मेंशन करके यहां देखेंगे जैसे कि पहला परपर्टी बताया गया दीज लाइन्स इमर्ज आउट फ्रों नॉर्थ पोल एंड इंटर इन साउथ पोल अगर हम बात करें बाहर की तो मैगनेट से बाहर लाइन सब फोर्सेज नॉर्थ पोल से निकलती है और साउथ पोल में इंटर करती है ज अगर बात करें बाहर मैगनेट के बाहर तो नॉर्थ पोर्स लाइन सब्स निकलेंगी और ट्रेवल करते हुए साउथ पोल में जाकर के इंटर करती है जबकि मैगनेट के अंदर साउथ से नॉर्थ की तरफ चलती है क्योंकि हमेशा यह क्लोज कर होते हैं तो आगे दूसरी प्रपर्पर्पटी है अर्क लोजग है looking Aufg를 करते मतलब की वी हमेशा की तूर्थ तूरी प्रपर्परटी हैं क्योंकि मिषंब हलों कि अगर्ष ट्रिट में प्रॉट जा रहा हो तो क्यों प्यों भीच में गया नहीं ह sowynion जो है वह ओंडिननुफ होती है हैं हमेशा तीसरी प्रपर्पर्टी है two magnetic field lines never intersect each other तो इसका मतलब भी बताया था कि क्यों intersect नहीं कर सकते हैं क्योंकि एक ही point पर जो है दो-दो tangent आ जाएंगा अगर एक point पर intersect करेंगे तो और दो tangent आने का मतलब हुआ कि दो direction आएंगे magnetic field के जो कि possible नहीं है इसलिए intersect नहीं करते हैं चोथी प्रपर्पर्टी है the density of field lines represent the strength or intensity of magnetic field मतलब किसी point पर अगर density जादा है तो वहां पर magnetic field का strength जादा होगा किसी point पर इनकी density कम है तो वहां पर magnetic field का strength जो है वो कम होगा जैसे यहां पर देखेंगे कि जो poles है यहां पर density जादा है तो यहां पर strength भी जादा होगा यहां भी density जादा है strength भी जादा होगा लेकिन इधर density कम है है तो इधर strength कम हो जाएगा इसके बाद जो अगला example है इसी एक property से related है क्या कहा गया इसमें why do two magnetic field lines of forces never intersect each other है ना अलब ऐसा क्या कारण है जिसकी वज़से दो field lines एक दूसरे को कभी intersect नहीं करती जहादा कि मैंने अभी बताया कि जो है field lines पर अगर हम कोई tangent रो करते हैं तो वो tangent क्या बताता है magnetic field का direction बताता है ठीक अगर यह दो lines किसी point पर intersect करती है तो उसी point पर दो tangent आएंगे एक इधर एक इधर और दो tangent आने का मतलब कि दो दो direction हो गया field का magnetic field का है ना और दो direction हो नहीं सकते किसी भी एक point पर field का direction एक ही होना चाहिए किनकि needle को आप रखेंगे compass needle को तो क्यों एक ही direction पर point करेगा हो है ना तो फिल्ट का direction एक होना चाहिए दो नहीं होना चाहिए इसलिए दो tangent भी नहीं होनी चाहिए और इसी लिए intersect भी नहीं करना चाहिए तो इसका solution मैंने यहां पर लिखा है इसको एक करते हैं और समझते हैं कहा गया है we know that tangent on field lines gives the direction of magnetic field field line पर कोई tangent draw करते हैं तो वो magnetic field का direction बताता है if two field lines intersect then there will be two tangents at a single point it means two directions of magnetic field at a single point which is not possible that's why these lines never intersect